हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम वज्र गुणन विधि से यक्स का मान निकालना सीखेंगे कि यक्स का मान वज्र गुणन विधि से किस प्रकार से निकाला जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक क्वेश्चन लिए हैं, इस क्वेश्चन को हल करके आपको बताएंगे कि वज्र गुणन विधि से किस प्रकार से क्वेश्चन को हल किया जाता है और उस क्वेश्चन को हल करके यक्स का मान कैसे निकाला जाता है। फ्रेंड्स, इसमें आपको सिंपल तरीका से सिखाया गया है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने क्वेश्चन है कि ग्यारह यक्स धन सात बटा के बाईस यक्स प्लस तेरह इक्वल टू छः बटा के सात, इसको हल करना है। देखिए फ्रेंड्स, वज्र गुणन विधि यानी कि वज्र गुणन का मतलब होता है तिर्यक गुणा करना, ठीक है। तिर्यक गुणा करने का मतलब ये होता है कि जैसे यहाँ पे छः बटा के सात है तो सात का गुणा कहाँ पे करेंगे, इस पूरी संख्या जो यहाँ पे पद दिया है ग्यारह यक्स प्लस सात में सात का आप गुणा करना पड़ेगा। इसी प्रकार यहाँ पे छः का आपका गुणा किस में करना पड़ेगा, बाईस यक्स धन तेरह में छः का गुणा करना पड़ेगा। चलिए फ्रेंड्स इसको हल करते हैं। देखिए पहले इसको लिखते हैं, कैसे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे ग्यारह यक्स धन सात, इसमें कितना का गुणा करना है फ्रेंड्स, सात का, तो यहाँ पे लिखेंगे सात, यहाँ इक्वल टू यानी कि बराबर का चिन्ह देंगे। अब छः का गुणा इसमें करना है तो लिखेंगे, पहले पद लिख लीजिए। देखिए बाईस यक्स धन तेरह, इसमें कितना से गुणा करना है फ्रेंड्स, छः से, ठीक है। चलिए अब गुणा करने का तरीका आपको सिखाते हैं। देखिए किस प्रकार से गुणा किया जाता है। देखिए सात का गुणा करना है ग्यारह यक्स धन सात में, तो आप क्या कीजिएगा, सात का गुणा पहले किस में कीजिएगा, ग्यारह यक्स में। तो देखिए ग्यारह का गुणा सात में करेंगे तो कितना हो जाएगा, ग्यारह का पहाड़ा सात में पढ़िए ग्यारह सतहत्तर, यानी कितना हो जाएगा गुणा करने के बाद ग्यारह सतहत्तर, और यक्स है तो यहाँ पे यक्स लिख लेंगे, ठीक। देखिए यहाँ धन का चिन्ह है तो यहाँ क्या लेंगे, धन लेंगे। अब इस सात का गुणा किस में करना है, सात में कीजिए। देखिए सात का गुणा सात में करेंगे कितना हो जाएगा, सात सत्ते उनचास, कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे उनचास होगा। देखिए बराबर का चिन्ह है, बराबर का दीजिए, ठीक। अब देखिए इसी प्रकार फ्रेंड्स बाईस यक्स धन तेरह में आपको छः का गुणा करना है, कैसे करेंगे, देखिए पहले क्या कीजिए, छः का गुणा किस में कीजिए, बाईस यक्स में। देखिए बाईस यक्स में करना है तो कैसे करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको समझा देते हैं। देखिए बाईस यक्स गुणे छः, ठीक है, यानी कि छः का गुणा पहले बाईस में कीजिए। देखिए यदि करने आता है तो ठीक है, नहीं करने आता इस प्रकार लिख के गुणा कर सकते हैं। देखिए छः दूना के बारह हासिल एक, छः दूना के बारह एक तेरह, कितना आ जाएगा एक सौ बत्तीस, यक्स अपने जगह पे रहेगा, ठीक। अब धन दीजिए, अब छः को गुणा किस में करना है फ्रेंड्स, तेरह में, ठीक है। जब तेरह में करना कैसे करेंगे, उसी प्रकार देखिए तेरह लिख लीजिए, यहाँ पे छः, देखिए छः त्रि अट्ठारह, छः एक छः एक सात, कितना हो जाएगा फ्रेंड्स अठहत्तर, यहाँ पे कितना लिखेंगे अठहत्तर लिख लेंगे। इस प्रकार गुणा किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। इस प्रकार आप सिंपल तरीका से गुणा कर लीजिए। अब अगला स्टेप क्या होता है फ्रेंड्स, आपका अगला स्टेप ये होता है कि जो अक्षर वाला पद होता है, अक्षर वाले पद का मतलब होता है कि जैसे यहाँ पे यक्स लिखा है तो ये सतहत्तर यक्स जो यहाँ पे देखिए यहाँ पे सतहत्तर जो यक्स है ये अक्षर वाला पद है, इधर एक सौ बत्तीस जो है यक्स इसके साथ में लगा है तो ये अक्षर वाला पद इसको बोलते हैं। तो इन दोनों पद को एक साइड रखिएगा, ठीक है। और जो अंक वाला होगा, अंक मतलब जिसके साथ कोई अक्षर ना लगा हो, जैसे देखिए उनचास है इसके साथ कोई अक्षर जैसे यक्स वाई जेड ये पद नहीं है, अठहत्तर के साथ भी कोई पद नहीं है, तो इसको एक साइड रखना है। रखने का मतलब ये होता है कि इसको पक्षांतर किया जाता है। अब पक्षांतर करने का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स कि आप क्या करेंगे कि यहाँ पे इस वाले पद को इधर लाएंगे, ठीक है। यहाँ पे सतहत्तर यक्स है तो सतहत्तर यक्स रखिए, ठीक है। देखिए स्टेप बाय स्टेप सीखते रखिए फ्रेंड्स। देखिए 132 यक्स से इसको पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पे धन का चिन्ह है, यानी कि इसको जब पक्षांतर करेंगे इस साइड लाएंगे तो चिन्ह बदल जाता है। यहाँ पे हमेशा धन रहता है, देखिए धन है तो धन आ जाएगा इधर तो क्या हो जाएगा, ऋण हो जाएगा, यानी चिन्ह बदल जाता है। तो कितना हो जाएगा, 132 यक्स हो जाएगा। देखिए बराबर का चिन्ह है, बराबर का दीजिए, ठीक है। अब देखिए अठहत्तर को यहीं पर आने दीजिए, अठहत्तर अपने स्थान पे है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे इस उनचास को क्या करेंगे, इस साइड लाएंगे। क्यों लाएंगे, देखिए ये अक्षर वाले पद दोनों एक साइड हो गए तो अंक वाले जो पद होते हैं इसको भी एक साइड होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे अठहत्तर है और उनचास को इधर पक्षांतर करेंगे तो देखिए उनचास के सामने प्लस है, इसको पक्षांतर करेंगे तो इसके सामने का चिन्ह बदल जाता है, धन है तो ऋण हो जाएगा, ऋण ऋण रहता है तो धन हो जाता है। देखिए यहाँ पे धन है तो इधर आगे कितना हो जाएगा, ऋण हो जाएगा, ठीक। अब इसमें इसको हल कीजिए, थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए क्या करना है, अब इसमें क्या करेंगे, 132 में 77 घटाना है। देखिए 132 में से घटाना नहीं है तो 132 77 इसे लिख के घटा सकते हैं, घटाइए। देखिए 12 में 7 गया 5 होगा और यहाँ 12 में से 7 जाएगा 5, ठीक। यहाँ कितना बचेगा फ्रेंड्स, 55 यक्स। देखिए फ्रेंड्स किस पद में से घटाए, अब बताएंगे कि 132 में से 77 घटाए तो 132 बड़ा पद है, इसके सामने चिन्ह किस चीज़ का, माइनस का, तो यहाँ पे माइनस पचपन यक्स रखेंगे बराबर। अब 78 में से उनचास घटा लीजिए। देखिए नहीं घटाने का तरीका पता होगा तो इस तरह 78 लिखिएगा, उसमें से उनचास घटा लीजिएगा। देखिए 18 में से 9 हो जाएगा, 9 हो जाएगा, 6 में से 4 जाएगा, 2 हो जाएगा। कितना बचेगा फ्रेंड्स यहाँ पे, उनतीस, ठीक है। यानी 78 में से उनचास घटाएं तो बचेगा आपका कितना, उनतीस बचेगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब अगला स्टेप क्या होता है, हमको सिर्फ यक्स का मान ज्ञात करना है। तो यक्स का मान ज्ञात करने का मतलब होता है, देखिए यहाँ पे 55 है और ये इसके बीच में हमेशा गुणा का चिन्ह छिपा होता है, तो इसको कितना लिख सकते हैं, गुणे एक्स बराबर उनतीस रख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए अगला स्टेप क्या होता है फ्रेंड्स आपका, कि इस वाले अंक को इधर पक्षांतर करेंगे। देखिए ये गुणा में है ना, जब गुणा में होता है तो ये नीचे आ जाएगा, ये ध्यान दीजिएगा। देखिए गुणा में है तो ये कहाँ पे आ जाएगा, इस वाले पद के नीचे आएगा, तो ये यक्स बराबर कितना हो जाएगा, उनतीस बटा के माइनस पचपन क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, नीचे हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स जैसे माइनस नीचे है तो इसको डायरेक्ट ऊपर रख सकते हैं, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, इस माइनस को ऊपर भी कर सकते हैं, उनतीस बटा के पचपन। और फ्रेंड्स जो यहाँ पे ये आ रहा है यक्स का मान उनतीस बटा के पचपन, फ्रेंड्स यही आपके क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से वज्र गुणन विधि से हम यक्स का मान सिंपल तरीका से निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप बताए हैं, यदि आप इस प्रकार से कभी भी क्वेश्चन को हल करते हैं तो आपको क्वेश्चन को हल करने में किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा। फ्रेंड्स आपको ये क्वेश्चन समझ में आए और इसमें यदि आपको किसी प्रकार का डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखा करें, उसका आंसर आपको हम ज़रूर देंगे। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।